जय माता दी दोस्तों, क्या आप जानते हैं कैसे हुआ चंड और मुंड का वध और कैसे प्रकटी देवी काली और क्यों उन्हें चामुंडा नाम से भी जाना जाता है? जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पूर्व काल में जब माँ अम्बे और दैत्यों में युद्ध छिड़ गया, उस समय दैत्यों के राजा शुंभ और निशुंभ थे। जब दैत्यराज शुंभ को यह पता चला कि देवी अंबिका ने धूम्रलोचन को और सभी असुरों को मार गिराया, तब उसको बहुत ही क्रोध आया। फिर उसने चंड और मुंड महादैत्यों को आज्ञा दी। तभी शुंभ की आज्ञा पाकर वे असुरों की सेना के साथ चल दिए। तब देवी को देखकर दैत्यों ने धनुष तान लिया और किसी ने तलवार और कुछ देवी के पास आकर खड़े हो गए। तब अंबिका ने शत्रुओं के प्रति बड़ा ही क्रोध किया। उस समय क्रोध के कारण उनका मुख काला पड़ गया, ललाट में भौहें टेढ़ी हो गईं और वहां से तुरंत विकराल मुख वाली काली प्रकट हुई, जो तलवार, एक विचित्र खड़ग धारण किए और चीते के वस्त्र पहने नरमुंडों की माला से सुशोभित थी, जिनके सिर्फ रूप मात्र से ही दैत्यों के पसीने छूट गए। यह देखकर चंड उन अत्यंत भयानक देवी की ओर दौड़ा। तब देवी ने बहुत बड़ी तलवार हाथ में ले हुम शब्द का उच्चारण कर चंड और मुंड पर धावा किया और केश पकड़कर मस्तक को काट दिया। इसी कारण से माता काली को चामुंडा नाम से भी जाना गया। बोलो चामुंडा देवी की जय।
आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।